Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you're doing well. Friend, this video is all about rose plant yellow leaves reasons and its 100% treatment. तो अगर फ्रेंड्स आपके भी गुलाब के प्लांट की पत्तियाँ पीली हो रही हैं या पत्तियों पे पीली पत्तियों के साथ साथ उनमें किसी भी तरीके का काला है या ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर से ज़रूर वॉच आउट करिएगा। इसमें मैं आपको Reasons के साथ साथ इसका TREATMENT भी बताऊँगी। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके plants में मानसून के समय में इस तरीके की दिक्कत आ रही है कि पत्ती पूरी पीली हो जा रही है या फिर इसके साथ साथ बीच बीच में आपको ये ब्राउन स्पॉट है या ब्लैक स्पॉट है या पत्तियाँ जल रही हैं, तो इन सब का इनके कई सारे Reasons होते हैं, एक ही रीज़न नहीं होता है। तो सबसे पहले आप अपने प्लांट की पत्तियों को देखिए कि अगर ये ऊपर से जल गई हैं, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो एजेस में ब्राउन हो गई हैं या फिर पूरी की पूरी पत्तियाँ पीली हो रही हैं, तो देखिए ये कई बार ऐसा होता है, आपने मार्च के अराउंड भी देखा होगा कि आपके प्लांट की पत्तियाँ जो हैं वो पीली हो जाती हैं। इसके साथ साथ फ्रेंड्स अगर आपके प्लांट जैसे कुछ छुपे हुए rose plants होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये देखिए छोटा सा rose plant है, ये इस बड़े प्लांट के शेड में आ गया था, तो इस वाले प्लांट को अगर मैं देख के बताऊँ तो इसकी डेफिशिएंसी ये है कि इसको अच्छे से रोशनी भी नहीं मिल पा रही, इसके साथ साथ यहाँ पर पानी भी जो है वो इसकी सॉइल में काफ़ी लंबे टाइम तक ठहरा हुआ है, क्योंकि धूप पड़ती नहीं है और जो पानी है इसमें जो बारिश का पड़ जाता है वो जल्दी इवेपोरेट भी नहीं हो जाता, नहीं हो पाता है। तो ये चीज़ आपको चेक करना है, सॉइल उठाकर चेक करिए कि प्लांट की सॉइल में वाटर लॉगिंग वाली दिक्कत तो नहीं आ रही है। अगर ऐसा है तो सबसे पहले अपने प्लांट की लोकेशन को आपको शिफ्ट करना है। इसके साथ इसमें जहाँ कहीं पे भी पीली पत्तियाँ पड़ी हैं, स्पेशली मानसून के समय में जो भी गले सले पत्ते हो गए या फिर फ्लावर गिरा पड़ा है तो उसको आप ज़रूर से ज़रूर हटा दीजिए। ऐसी कंडीशन अगर आपके प्लांट की पत्तियाँ इस तरीके से पीली हो रही हैं कि पूरा का पूरा जो ग्रीन पिगमेंटेशन है वो ख़त्म हो गया है, तो ये ओवर वाटरिंग की वजह से होता है। तो इसमें सबसे पहले आपको अपने प्लांट की गुड़ाई अच्छे से कर देनी है, फिर उसकी लोकेशन को आपको थोड़ा सा सनी या ब्राइट एरिया में रखना है जहाँ पे से अच्छी खासी खुली धूप मिले, तभी आपका प्लांट जो होगा वो अच्छे से ग्रो कर पाएगा। तो ये चीज़ आपको मार्क करना है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स अगर आपके प्लांट में कहीं पे भी इन्फेक्टेड लीफ लगी हुई है या सूखी डंडियाँ लगी हुई हैं, उनको भी आप हटा दीजिए इस समय, ये भी लीड करता है पेस्ट अटैक को लेकर। देखिए कुछ अदर जो Reasons है वो मैं आपको बता देती हूँ, जैसे प्लांट की पत्तियाँ पीली होने के जो अदर Reasons में भी हो सकते हैं, उसमें होता है पेस्ट अटैक होना, फिर सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर भी कई बार होता है, जैसे कि आप मार्च के राउंड आपने पत्ती पीली देखी, फिर इधर आप क्योंकि वो ठंड से गर्मी की तरफ प्लांट आता है, फिर इधर अगर मानसून में होती है तो ये गर्मी से थोड़ा सा जब बारिश होती है तो इन प्लांट को ठंडा सा होता है तो वो भी सडन चेंज होता है, तो इस वजह से भी पत्तियां पीली होती हैं। नेचुरल वे में अगर नीचे से पत्तियां जैसे पुरानी बहुत पीली हो रही है तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, वो प्लांट जैसे पुरानी जो भी न्यू लीव्स निकलती है वो पुरानी होकर निकल जाएगी। इसके साथ साथ आप अपने प्लांट से इस तरीके से सकर्स निकाल दीजिए। कहीं पे प्लांट को धूप नहीं अच्छे से मिल पा रही है तो वो भी एक रीज़न होता है। नीचे की पत्तियाँ पीली हो रही हैं तो वहाँ पे धूप नहीं पहुँच पाती है, लो लाइट की वजह से ऐसा होता है। तो आपको इन पत्तियों को जो भी इन्फेक्टेड लीव्स हैं उनको ज़रूर से ज़रूर हटा देना ताकि आपकी जो अदर लीव्स हैं वो इन्फेक्टेड ना हो। कई बार इसमें भी जो पेस्ट का अटैक हुआ होता है तो कई बार पत्तियों के नीचे भी आप देखते हो तो वहाँ पे भी पेस्ट जो होते हैं वो लगे होते हैं, वो पत्ती का जो भी वो होता है रस जो होता है वो पूरा सक कर जाते हैं, तो जिसकी वजह से भी आपके प्लांट की पत्तियाँ पीली हो रही होती तो इनको लीव्स को आप पूरी तरीके से हटा दीजिए और इधर उधर आपको फेंकना भी नहीं है, नहीं तो ये आपके जो अदर जो अच्छी लीव्स हेल्दी लीव्स होंगी उनको भी इन्फेक्टेड कर सकता है। और फ्रेंड्स अगर आप कोई नया पौधा लाते हैं और उसको आप रिपॉट करते हैं तो कई बार पत्तियां पीली हो जाती तो वो रिपॉटिंग शॉक की वजह से भी होता है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। इस प्लांट का जो सॉइल का पीएच लेवल होता है कई बार बढ़ जाता है, जैसे इसको एसिडिक सॉइल पसंद होती है तो इधर मानसून के समय में बारिश भी अच्छी खासी होती रहती है, तो इससे ये होता है कि इसका जो प्लांट की सॉइल का जो एसिडिक लेवल होता है वो भी बढ़ जाता है। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है कि आपको अभी तो फिटकरी का पानी नहीं डालना है, ना ही आप किसी तरीके का लोग जैसे कॉफ़ी घोल के डाल देते हैं वो सब आप अभी मत करिएगा, क्योंकि ये प्लांट ऑलरेडी बारिश का पानी इनको मिल रहा है, उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छी मात्रा में न्यूट्रिटिव वैल्यू इनको मिल जाती है और आपके सॉइल जो होती है वो एसिडिक बनी रहती है। तो अभी आपको ये वाला काम नहीं करना है। मैं इसकी सॉइल में जो एसिडिक लेवल को बरकरार रखने के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ फिटकरी का पानी डालती हूँ, जो कि मैं इधर मानसून में नहीं डालती हूँ, आपको भी नहीं डालना है। और आपको इस तरीके से स्पेंट flowers को ज़रूर से ज़रूर हटा देना, इनको भी हटाना इसलिए ज़रूरी होता है, इनकी वजह से भी पत्तियां पीली होती है, क्योंकि इसमें जब बारिश होती है एक्स्ट्रा मॉइस्चर की वजह से पेस्ट का अटैक हो जाता है। ये प्लांट बहुत ज़्यादा प्रोन होता है पेस्ट को लेकर, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान में ज़रूर से ज़रूर रखना है। तो आप जो भी आपके प्लांट में स्पेंट flowers लगे हुए हैं, कहीं पे आपको पत्तियाँ ख़राब सी दिख रहे हैं तो बस सॉफ्ट प्रूनिंग कर दीजिए, हार्ड प्रूनिंग आपको अभी नहीं करनी है। ये वाला जो काम होगा आप पंद्रह अक्टूबर के बाद करिएगा, वो भी वीडियो मैं आप लोग के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करूंगी, तो ये भी चीज़ आपको करना है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप देखिए यहाँ पे भी मेरे plants में कुछ, कुछ पत्तियाँ बिल्कुल से जल सी गई हैं। तो कई बार मानसून में धूप बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, जैसे कि गर्मी में धूप होती है, उसी तरीके से मानसून में जब बारिश हो जाती है उसके बाद एकदम खुली धूप निकलती है, तो उससे भी प्लांट की जो पत्तियाँ होती हैं वो पीली हो जाती हैं या फिर मोस्टली ये जल जाती हैं। तो ये भी चीज़ होता है जो कि सडन टेम्परेचर में चेंज होने की वजह से, जो कि मैंने आपको पहले बताया, उस वजह से भी होता है। अब इसके साथ साथ फ्रेंड्स सकर्स आपके plants में देखिए यहाँ पे भी निकला हुआ है, इंग्लिश रोजेस में सिर्फ और सिर्फ आपको सकर्स को हटाते रहना है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स डिफिशियंसी होती है आपके plants में बहुत ही ज़्यादा माइक्रो न्यूट्रिएंट की, जिसकी वजह से पत्तियाँ पीली होती हैं। स्पेशली आयरन की डेफिशिएंसी से पत्तियाँ पीली होती हैं, कई बार आपके पोटेशियम की भी कमी से पत्तियाँ पीली होती हैं। तो आज अगर आपके प्लांट में किसी भी तरीके से आपका प्लांट जो है वो न्यूट्रिशन से डेफिशिएंट है तो उसके हम पूरा करने के लिए यहाँ पे बनाना पील बिल्कुल सूखा हुआ आपको लेना है। फ्रेश आपको बनाना पील नहीं ले लेना, इस तरीके से सूखा हो, आवाज़ आती हो वैसा आपको लेना है जो बिल्कुल एकदम सूख जाए। यहाँ पे मैंने एक किलो का ये नीम खली का पैक लिया हुआ है। इसके साथ साथ मैंने एक किलो बोन मील लिया हुआ है और इन सभी को मैं अच्छे से मिला लूँगी। और जो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर बोन मील लिया हुआ है, ये फॉस्फोरस में तो रिच होता ही होता है। इसके साथ साथ इसमें अदर माइक्रो न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, जैसे कैल्शियम हो गया, आयरन भी पाया जाता है और इसके साथ साथ अदर जो सल्फर हो गया, बहुत अच्छी अच्छी मात्रा में इसमें न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं। और जो बनाना पील डाला है वो पोटेशियम में बहुत ज़्यादा रिच होता है और आपको अभी बारिश का टाइम है तो बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन रिच fertilizer नहीं डाल देना है। मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बारिश के पानी में इट्सेल्फ नाइट्रोजन होता है और नीम खली जो होता है वो एक्सीलेंट सोर्स ऑफ आपका पेस जो fertilizer के तौर पे तो करता ही करता है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स फंजीसाइड और पेस्टिसाइड के तौर पे भी बहुत अच्छा काम करता है। इनको सबको आपको अच्छे से मिला लेना है। एक लेयर आपको ऊपर सॉइल की निकाल लेनी है। इस समय मैं इसलिए निकाल रही हूँ क्योंकि ये वाला प्लांट जो है इसमें बहुत ज़्यादा पानी जो था आप देख सकते हो सॉइल बिल्कुल नम सी बनी हुई है और यहाँ पे नीचे शक्कर अगर आपको दिख रहा है तो उसको भी आप हटा दीजिए। और फिर आपको एटलीस्ट फ्रेंड इसको हाफ एन आवर के लिए आप इसी तरीके से छोड़ दीजिए ताकि इसमें धूप अच्छे से लग जाए। इसी तरीके से मैं आपको एक अदर जो मेरे पास प्लांट है उसमें भी करके दिखा दे रही हूँ। मेरे पास वैसे बहुत सारे प्लांट है रोज़ के, इसकी भी मैं क्योंकि पत्तियाँ पीली ज़्यादा हो रही हैं तो इसकी भी मैं ऊपर से टॉप मोस्ट लेयर सॉइल की निकाल दूँगी। तो इस तरीके से आपको को कर लेना। तो अगर आपका प्लांट किसी भी वजह से कोई इसमें न्यूट्रिशन की डिफिशियंसी होगी तो जो हम इसको फीड कर रहे हैं ये मैजिकल fertilizer मिक्स है, ये आपके प्लांट की डेफिशिएंसी को पूरा कर देगा। अगर आयरन डेफिशिएंसी है तो आप जो एक कील होती है पुरानी उसको आप इसकी सॉइल में गड़ा दीजिए, लोहे की जो कील होती है। नहीं तो फ्रेंड्स अगर आप ये fertilizer मिक्स डाल दोगे वो इटसेल्फ आपके प्लांट की आयरन डेफिशिएंसी को भी ख़त्म कर देगा। इसके साथ साथ अगर पोटेशियम डेफिशिएंसी से हो रहा है तो वो आपका बनाना पील ख़त्म कर देगा। और जो हमने नीम खली डाला हुआ है वो फ्रेंड्स आपके प्लांट को फंगस से, चूँकि ये मानसून का टाइम है तो आपका प्लांट बहुत ही ज़्यादा प्रोन होता है फंगस को लेकर। अब आधे घंटे से फ्रेंड ऊपर हो गया है। अब आपको करना ये है, यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले देखिए डालने का तरीका मैं बता दे रही हूँ। ये जो आप पॉट साइज़ देख रहे हो ये 10 इंच के बराबर का पॉट है। आप ये देखिए 8 से 10 इंच का है, उससे ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा प्लांट भी है। तो आपको एक मुट्ठी भर कर डालना है, एक्सेसिव भी नहीं डालेंगे नहीं तो पत्तियाँ पीली होंगी।
इधर आप ये देख सकते हो, ये 12 इंच का पॉट है, प्लांट भी बहुत ही ज़्यादा मेच्योर्ड है। तो यहाँ पर मैं दो मुट्ठी भर कर डालूँगी। देखिए कई बार एक्सेसिव fertilizer की वजह से भी पत्तियाँ पीली होती हैं, तो आपको अपने प्लांट को ओवर फर्टिलाइज नहीं करना है। कुछ भी fertilizer डालते हैं सिर्फ महीने में एक बार डालिए। इसके अलावा आप पंद्रह दिन में जो लिक्विड fertilizer या कुछ अदर चीज़ आपको एक महीने में दो बार फीड नहीं कर देनी है। इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि इस वजह से भी आपके प्लांट की जो पत्तियाँ होती हैं वो पीली होना शुरू हो जाती हैं। अब उसके बाद आप एक लेयर जो आपने सॉइल निकाली थी उसको आप अच्छे से ऊपर बिछा दीजिए, ताकि जो fertilizer हो वो उसके बीच में आ जाए। आपको ज़्यादा मिक्सअप करने की ज़रूरत नहीं होगी, ये अच्छे से अपने आप ही मिक्सअप हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इन reason की वजह से आपके जो मैंने आज आपको बताया है, तो मैक्सिमम यही चीज़ें दिक्कत आती है प्लांट में, जो मैंने ऑलमोस्ट कवर अप कर दी है कि आपके प्लांट में जो पत्तियां पीली होती हैं इस reason से भी होती है। और हाँ फ्रेंड, एक चीज़ और मैं बता दूं, इस प्लांट का अगर आप सॉइल मिक्सचर बनाते हो तो बहुत ही ज़्यादा पोरस बनाइएगा। कॉम्पैक्ट सॉइल की वजह से भी बहुत ज़्यादा मिट्टी जो होती है, सख्त अगर मिट्टी में आपने इस प्लांट को लगा दिया तो वाटर जो होगा वो लॉगिंग की आपके प्लांट में समस्या आ जाएगी। तो पोरोसिटी बनाने के लिए आप 30 से 40 परसेंट के करीब सैंड को ज़रूर से ज़रूर मिलाइए, ताकि आपके प्लांट का जो सॉइल मीडिया हो वो पोरस बना रहे। आप पानी डालिए, छन के निकल जाए, जैसे कि इसको भुरभुरी सॉइल पसंद होती है। इस चीज़ को आप ध्यान में ज़रूर से रखिएगा, सख्त सॉइल ये प्लांट पसंद नहीं करता है। अब क्योंकि मेरे प्लांट की सॉइल जो है वो थोड़ी सी नम बनी हुई है, लेकिन पानी आपको हल्का हल्का सा, आप देखिए मैं स्प्रेयर की बॉटल की मदद से इसमें पानी डाल रही हूँ, बिल्कुल ज़रा सा आपको डाल देना और इसको बिल्कुल आप ओपन एरिया में रखिए जहाँ पे इसको पूरे दिन भर की अच्छी धूप मिले, तो वहाँ पे आपके प्लांट की जो ये समस्या है पीलापन आने की, पत्तियों में जो क्लोरोफिल कम हो जाता है, पत्तियाँ हरी जो होती हैं वो बिल्कुल से पीली हो जाती हैं, ये चीज़ आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी। अब अगर आपके प्लांट में फंगस की वजह से पत्तियाँ पीली हो रही हैं, उसमें आप चेक करिएगा कि पत्तियों में काला धब्बा होगा पीली होने के साथ साथ, इसके साथ साथ रेड स्पॉट भी हो सकता है। तो अगर ये सब चीज़ें हैं तो इसका मतलब आपके प्लांट में फंगस लगा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक लीटर पानी में एक चम्मच आप फंजीसाइड पाउडर को डाल दीजिए और इस तरीके से अपने प्लांट की पत्तियों को बिल्कुल नहला दीजिए। और जिस दिन धूप निकल निकली हो उसी दिन आपको ये काम करना है, बारिश वाले दिन नहीं कर दीजिएगा, नहीं तो जितना कुछ आपने अभी डाला है वो सब का सब बारिश के पानी से धुल जाएगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको ये वाला जो काम होगा पंद्रह दिन में एक बार मानसून के समय में कर लेना है, और अगर फ्रेंड्स गर्मी के टाइम हो रहा है तो महीने में एक बार कीजिएगा, और विंटर के समय में भी आपको ये काम दो बार करना होगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। तो अगर फ्रेंड्स आप इन चीज़ों को फॉलो करोगे तो आपके प्लांट की जो ये पत्तियाँ पीली होती है वाली समस्या जो होगी उसका निदान हो जाएगा। इसके साथ फ्रेंड्स कुछ एडिशनल टिप्स मैं आपको दे दूँ, जैसे कि आप टेरेस पे रखते हो तो आपके प्लांट की पत्तियाँ दीवार को छू रही होती है, तो उससे ये होता है बहुत ज़्यादा जब तेज़ धूप होती है तो उससे भी पत्तियाँ दीवार पे गर्म होने की वजह से भी जलना शुरू हो जाती हैं। तो इस चीज़ों से को भी आपको ध्यान में रखना है कि दीवार को मत छुए। इसके साथ साथ आपको अपने plants के जो पॉट्स होंगे थोड़ा सा स्पेस भी बनाकर रखना है कि अगल बगल में एयर का पैसेज अच्छे से हो सके, ताकि आपके प्लांट में किसी भी तरीके का फंगस का अटैक ना हो। और आप सेफ साइड इन plants को मिट्टी के पॉट्स में लगाइए ताकि एक्स्ट्रा जो भी बारिश का पानी होता है वो मिट्टी के पॉट्स भी सोख लेते हैं। इसके साथ साथ आपके plants की जो जड़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा जब गर्मी पड़ती है उससे जलती नहीं है, तो इन रिटर्न आपके plants जो होंगे वह हेल्दी तरीके से ग्रो करेंगे। तो फ्रेंड्स आज जो भी मैंने आपको काम करके दिखाया है, अगर आपके plants की पत्तियां पीली हो रही, मेनली देखिए बारिश के समय में बहुत ज़्यादा जो बारिश के पानी की वजह से हम इन plants को टेरेस पर रखते हैं तो ये समस्या हो जाती है। तो उससे बचने के लिए आप सेफ साइड गुड़ाई आपको हफ्ते में एक बार कर लेनी है और फुल ऑन टेरेस पे रखिए, थोड़ा स्पेस बना बना के रखिए। पानी अगर भर जा रहा है बारिश में आपके प्लांट की सॉइल में तो उसको थोड़ा सा जो आपका पॉट हो उसको टिल्ट कर दीजिए। वैसे मेरे plants पे नहीं पानी भरता है क्योंकि लगातार बारिश में भी रखे रहते हैं और नीचे से जो इनका ड्रेनेज होल है वो बहुत अच्छा खासा है और सॉइल भी पोरस बनी हुई है तो नीचे से एक्सेस वाटर ड्रेन आउट हो जाता है। तो फ्रेंड्स जो भी चीज़ मैंने आज आपको करके दिखाई उसको ज़रूर से ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.